क्लास टेंथ का मैथ्स का चैप्टर नंबर टू जिसका नाम है Polynomials, इस चैप्टर का एग्जाम्पल नंबर फोर सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल नंबर फोर पे आते हैं। Find a quadratic polynomial the sum and product of whose zeros are minus three and two respectively. देखो इस क्वेश्चन में आपको ये बोला जा रहा है कि आपने एक क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल अपनी तरफ से बनाना है और साथ में कंडीशन आपको ये दे रखी है कि जो पॉलिनोमियल आप बनाओगे ना उसके जीरोस का जो सम है वो माइनस थ्री होना चाहिए और प्रोडक्ट ऑफ जीरोस उसकी वैल्यू टू होनी चाहिए। तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के दो तरीके हैं, मैं दोनों तरीके आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। पहले फर्स्ट मेथड के ऊपर आते हैं। देखो जब भी आपने पॉलिनोमियल अपनी तरफ से बनाना हो ना तो उसका सिंपल सा फॉर्मूला है x square minus s x plus p is equal to zero. ये हमारा बन गया क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। यहाँ पे जो एस है ना वो रिप्रेजेंट करता है सम ऑफ द जीरोस को और उसकी वैल्यू क्वेश्चन में माइनस थ्री है दे रखी है, और पी रिप्रेजेंट करता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस को और उसकी वैल्यू टू है वो भी दे रखी है। तो एस और पी दोनों की वैल्यूज आपको डायरेक्टली दे तो रखी है क्वेश्चन में, बस एस की जगह पे एस की वैल्यू और पी की जगह पे पी की वैल्यू पुट कर दो। तो ये बन जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एस की वैल्यू माइनस थ्री है ना तो ब्रैकेट में पुट करते हैं माइनस थ्री, ये एस की जगह पे माइनस थ्री पुट कर दिया, आगे एक्स की जगह पे एक्स लगाओगे और पी की वैल्यू टू है plus two is equal to zero. तो ये बन गया एक्स स्क्वायर। ये दोनों माइनस के साइन आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर लेंगे तो ये हमारी इक्वेशन बन गई, ये हमारा क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल बन गया। ये आंसर है आपका। क्लियर हो गया। फर्स्ट मेथड में आपको बस ये याद होना चाहिए कि जब भी आपने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल अपनी तरफ से बनाना है तो उसका ये सिंपल सा फॉर्मूला है x square minus s x plus p is equal to zero. यहाँ पे एस रिप्रेजेंट करता है सम ऑफ द जीरोस को और ये वाला पी रिप्रेजेंट करता है प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस को, और सम ऑफ द जीरोस और प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस दोनों की वैल्यू क्वेश्चन के अंदर आपको साफ साफ दे रखी थी। अब इसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का एक दूसरा तरीका भी है, उसके ऊपर आते हैं, सेकंड मेथड के ऊपर आते हैं। देखो आपको सम ऑफ जीरोस की वैल्यू दे रखी थी ना, सम ऑफ जीरोस आपको दे रखा था माइनस थ्री। अब आपको ये पता है ना कि अल्फा प्लस बीटा मतलब sum of the zeros is equal to minus b upon a. तो ये अल्फा प्लस बीटा की जगह पे आप ये वाला माइनस थ्री पुट कर दोगे तो minus three is equal to minus b upon a. यहां तक क्लियर हुआ। उसके बाद product of zeros, product of zeros मतलब अल्फा मल्टीप्लाई बाय बीटा, वो हमें पता है वो होता है सी अपॉन ए के इक्वल। और प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस की वैल्यू टू है, वो दे रखी है आपको, ये देखो क्वेश्चन के अंदर आपको साफ साफ दे रखा है, जो प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस है वो टू है, सम की वैल्यू माइनस थ्री है, प्रोडक्ट की वैल्यू टू है, दे रखी है ना। तो ये प्रोडक्ट ऑफ द जीरोस की वैल्यू टू है, तो ये अल्फा मल्टीप्लाई बाय बीटा इसकी जगह पे टू पुट कर देते हैं, तो two is equal to c upon a. अब जिसके डिनोमिनेटर में कोई नहीं होता उसके डिनोमिनेटर में वन होता है, तो टू को आप टू अपॉन वन ऐसे लिख सकते हो। यहां पर भी जिसके डिनोमिनेटर में कोई नहीं है उसके डिनोमिनेटर में वन होता है। अब ये जो इक्वेशन बनी है ना और ये वाली जो इक्वेशन बनी है, इन दोनों का डिनोमिनेटर सेम होना चाहिए। जैसे यहाँ पे डिनोमिनेटर में वन है और यहाँ पर भी डिनोमिनेटर में वन है, जब इन दोनों का डिनोमिनेटर सेम है ना, फिर आपने कंपेयर करके ए बी और सी की वैल्यूज लिख लेनी होती है। डिनोमिनेटर सेम है ना, देखो यहाँ पर भी वन है, यहाँ पर भी वन है। अगर डिनोमिनेटर सेम ना हो तो पहले आपने डिनोमिनेटर को सेम करना है, उसके बाद वैल्यूज को कंपेयर करना है। यहाँ पे तो डिनोमिनेटर पहले से ही सेम है, तो आप डायरेक्टली कंपेयर करके ए बी और सी की वैल्यूज को लिख सकते हो। तो ए की वैल्यू वन है, minus minus a minus n cancel out हो जाएगा, तो बी की वैल्यू थ्री आ जाती है। तो बी की वैल्यू थ्री है और न्यूमरेटर से कंपेयर करके सी की वैल्यू टू आ जाती है, तो सी की वैल्यू हमारे पास टू आ गई। तो ये आपके पास ए बी और सी तीनों वैल्यूज आ गई। अब आप अपना पॉलिनोमियल लिख सकते हो। जो पॉलिनोमियल होता है ना उसका फॉर्मूला ये होता है, a x square plus b x plus c equal to zero. लिखना चाहो तो लिख सकते हो, नहीं लिखोगे तो भी चलेगा। अगर आप ऐसे इक्वल टू जीरो लगा देते हो ना तो भी ठीक है, नहीं लगाओगे तो भी चलेगा। तो ए बी और सी की बस आपने वैल्यूज पुट कर देनी है यहाँ पे। ए की वैल्यू वन है तो वन को तो लिखने की जरूरत ही नहीं होती, तो सिर्फ एक्स स्क्वायर लिखेंगे। ए की वैल्यू वन है ना, तो आगे वन एक्स स्क्वायर लिखो या एक्स स्क्वायर लिखो, एक ही बात होती है। बी की वैल्यू थ्री है और ये सी की वैल्यू टू है, तो ये बन गया हमारा पॉलिनोमियल।
चाहे आप फर्स्ट मेथड से करो चाहे सेकंड मेथड से करो, आंसर सेम ही आएगा। तो आपके स्कूल में जिस मेथड से आपको करने के लिए बोले आप उस मेथड से कर सकते हो। X square plus three x plus two is equal to zero, this is the answer.